वैसे मुझे कोई लव स्टोरी देखनी होती है तो मैं कोरियन वेब सीरीज़ या मूवीज़ देखना प्रेफर करता हूँ, या फिर मैं जापानीज एनिमे मूवी या एनिमे सीरीज़ देखता हूँ। इंडियन लव स्टोरी के ऊपर कुछ मूवी या सीरीज़ देखना तो मतलब एक तरीके से एक प्रोपोगंडा देखना है और मुझे इनमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। खैर आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Melting Heart एक कोरियन वेब सीरीज़ की। अगेन ये सेकंड वेब सीरीज़ है, इससे पहले एक कोरियन वेब सीरीज़ मैं देख चुका हूँ जो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त थी। तो काफ़ी टाइम से मेरी इच्छा हो रही थी कि एक लव के ऊपर कोई कोरियन वेब सीरीज़ फिर से देखूं, तो आज मैं जो Melting Heart के बारे में बात करने वाला हूँ, एक लव बेस्ड एनिमे, एनिमे नहीं, एक मूवी है, रियल मूवी है और इसमें टोटल दस एपिसोड हैं। और आप इसके बारे में सर्च करोगे तो इसके अलग अलग नाम निकल के आते हैं, लेकिन एक्चुअल में इसका नाम Melting Heart जो भारत में यूज़ किया जाता है। अब ये कहाँ मिलेगी, कैसे मिलेगी, फ्री है या पेड है, इन सब के बारे में हम इसके इस वीडियो के लास्ट में बात करने वाले हैं। टोटल अभी तक मैं बता चुका हूँ इसके अंदर दस एपिसोड है और हर एपिसोड करीबन करीबन पचास से पचपन मिनट का है। तो अब इसकी कहानी पर आते हैं। एक अट्ठाईस साल का लड़का है कांग शिन वू, वो एक लड़की से प्यार करता है जिसका नाम है हान जी सू। हान जी सू, आगे से जी सू मैं इसको बुलाऊंगा क्योंकि यार लंबा नाम हो जाता है। तो ये अट्ठाईस साल का लड़का एक मैथ टीचर है एक हाई स्कूल के अंदर। अब जो लड़की है वो एक डॉक्टर है, यानी शिन वू, शिन वू एक टीचर है और जीसू, जीसू, जीसू एक डॉक्टर है। दो हज़ार सत्रह की कहानी है। दो हज़ार सत्रह में जब ये मिलते हैं तो मतलब एक पास्ट की एक कहानी है, अचानक से होता है ना कि एक बार आपको प्रेजेंट डे बताते हैं, फिर इनकी कहानी पीछे से वो स्टार्ट करना शुरू करते हैं। तो ये दो हज़ार सत्रह में दिखाया गया कि शिन वू इससे मिलने जाता है डॉक्टर, यानी अपनी इसकी गर्लफ्रेंड तो नहीं होती, इससे प्यार करते हैं, ये लड़की भी इससे प्यार करती है। तो इसके हॉस्पिटल में जीसू से ये मिलने जाते हैं। तो शिनवू और जीसू जब मिलते हैं तो शिन जीसू से कहती है कि हमें नहीं मिलना चाहिए था, हमारी जो किस्मत में वो मिलना कुछ और तरीके से होता तो ज़्यादा बेटर होता। अब इसके बाद जब वो निकलता है मिलके, जीसू से जब मिलके शिनवू जाता है तो जीसू का एक्सीडेंट हो जाता है जिससे उसकी मौत हो जाती है। और ये सारा का सारा सिर्फ सिर्फ फर्स्ट एपिसोड के अंदर हो रहा है। अब शिनवू डेथ के बाद, शिनवू जो हंजीसू, हंजीसू की डेथ के बाद शिनवू जब एक ब्रिज पे जाता है तो ब्रिज पे गलती से वो पानी में गिर जाता है और जैसे ही वो पानी में गिरता है उसकी आंख खुलती है दो हज़ार सात में, मतलब वो पास्ट में एक टाइम स्लिप के कारण पास्ट में चला जाता है। अब मुझे वो पास्ट में जाता है तो उसे कोई नहीं पहचाना, मतलब जो दो हज़ार सत्रह में जैसी उसकी शक्ल थी वैसी की वैसी बॉडी पूरी की पूरी वैसी ही वो दो हज़ार सात में पहुंच जाता है। अब दो हज़ार सात में मतलब उसकी माँ भी उसे नहीं पहचान रही होती, वो तो पहचान गया होता है कि उसकी माँ जो है वो उसकी माँ है, क्योंकि यार ऑब्वियसली पहचाने गई। और एक चीज़ जो इसमें मैं बताना भूल गया कि दो हज़ार सत्रह में जब शिनवू है उसकी माँ की डेथ हुए भी दस साल हो गए होते हैं। दो हज़ार सत्रह यानी कि दो हज़ार सात के अंदर, दो हज़ार सात के अंदर शिनवू की माँ की जो है वो देहांत हो जाता है। और फिर शिनवू उसी हाई स्कूल में पढ़ाना स्टार्ट करता है जिसमें जिसे वो 2017 में पढ़ा रहा था। अब शिनवू जब अब सपोज यार मैं 28 साल का पीछे बैठ जाऊं अपने से, मतलब 18 साल के लड़के को देखूं, देखो मेरी शक्ल तो मतलब बहुत रेयरली चेंज हुई है, बट अगर मैं उसको जाके देखूं और मैं मेरी शक्ल बहुत ज़्यादा चेंज हो चुकी है और वो मुझे नहीं पहचान रहा, तो ऑब्वियसली रिएक्शन क्या होगा यार, ये मैं ही हूँ जो बेवकूफ़ हरकत कर रहा हूँ। तो ये सब चीज़ें ना कमाल की हैं इस सीरीज़ के अंदर। मतलब आप अपने ही एक छोटे रूप को देखते हो तो कैसा रिएक्शन होता है, ये बहुत अच्छे से आपको इंजॉय करने वाले हो इस सीरीज़ को। खैर शिनवू ये सोचता है कि अगर वो इस पास्ट को चेंज कर दे तो शायद वो अपना फ्यूचर चेंज कर सकता है। अब फ्यूचर चेंज करने के लिए उसको पास्ट में क्या करना है कि जीसू से अपने दिल की बात करनी है। ये एक ही साथ पढ़ते थे, जीसू से अपने दिल की बात करनी है 2007 के अंदर। वो जो अपने छोटे से यानी 2007 के शिनवू को कहता है, उसको इंकरेज करता है कि तू जा उससे बात कर। जब वो बात करने की उसे दिलासा दिला रहा होता है, तो ये सब चीज़ें इसके अंदर हमें देखने को मिल जाती हैं जो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। खैर सबसे ज़्यादा जो इमोशनल जो मुझे किया इस सीरीज़ के अंदर वो थी माँ बेटे की जो कन्वर्सेशन थी, उनका आपस में मिलना था। काफ़ी ज़्यादा भावुक कर देने वाला सीन था। मतलब आपको मैं बताया, जैसे मैंने बताया कि 2017 में शिनवू की माँ नहीं है उसके पास, दो दस साल हो गए और अचानक से वो दस साल पीछे जाता है और अपनी माँ को वो मिलता है। तो जो वो सीन जो क्रिएट होता है या फिर पूरी सीरीज के दौरान जब वो अपनी माँ से मिलता है, वो इस उम्मीद में होता है कि अपनी माँ को इस बार वो बचा ले ताकि आने वाले टाइम के 2017 वो भविष्य चेंज हो सके और उसकी माँ उसके साथ जिंदा हो। एक चीज़ मैं बता दूं कि जो शिनवू की माँ है उनकी उनकी जो डेथ है वो एक एक्सीडेंट के दौरान होती है। और शिन शिनवू ये जानता है कि अगर वो एक्सीडेंट जैसे तैसे टल जाए तो उनकी उसकी माँ जो है वो फ्यूचर में जिंदा मिलेगी उसे। और शिनवू अपने 2007 के रूप को समझाता है, काफ़ी मोटिवेट करता है, उसे समझदार बनाता है। और ये सोचकर वो 2017 में वापस आता है कि सब कुछ चेंज हो गया है। और इसके पीछे पीछे गलती से 2007 वाला शिनवू भी 2017 में आ जाता है, मतलब 2017 वाला एक बार 2007 में जाता है, फिर जब वो वापस आता है तो 2007 वाला गलती से 2017 में आ जाता है, मतलब एक ट्विस्ट कह सकते हो। अब ये मत सोचना मैंने कोई स्पॉइलर दे दिया है, नहीं बिल्कुल भी नहीं, स्पॉइलर नहीं है इसके अंदर, क्योंकि ये समझ लो ये तो मैंने सिर्फ और सिर्फ ऊपरी तौर पे बताया, स्पॉइलर इसके अंदर बहुत कुछ है चीजें बताने को। अब ये सब जानना कि 2017 का 2017 का जो शिनवू था 2007 में गया, क्या वो फ्यूचर चेंज कर पाया या नहीं, अपनी माँ को बचा पाया या नहीं, या फिर 2007 वाला जो शिनवू है वो 2017 में आता है तो वहां पर और क्या गड़बड़ होती है, ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी।
बहुत इंटरेस्टिंग है। आ, मैं सच में यार मैं किसी का भी इंटरेस्ट ख़राब नहीं करना चाहता, कोई स्पॉइलर नहीं देना चाहता। अब इसके आगे भी अगर मैंने कुछ बताना शुरू किया तो यार सच में ऐसा मतलब स्पॉइलर ही होने वाला है फिर उसके बाद, क्योंकि जितना हो सकता था मिनिमम से मिनिमम मैंने आप लोगों को बता दिया और एक इंटरेस्ट के तौर पे कि हाँ बहुत अच्छी सीरीज है ये। और ये जो टाइम ट्रैवलिंग जो बीच में दिखाई गई है उससे क्या होता है कि एक बार थोड़ा पेचीदा हो जाता है, लेकिन मैं ये कहूँगा कि जो इसके मेकर्स हैं उन्होंने कमाल किया कि बहुत बखूबी से वो चीज़ें एंड में समझाई भी बहुत आसानी से है। हाँ एंडिंग जो सीन था वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। आ, मेरा एक्सप्लेन करने का मन तो कर रहा है, लेकिन यार वो जो अगर मैंने एंडिंग ही बता दी तो यार पूरी की पूरी मज़ा ही किरकिरा हो जाएगा, मैं वो बताना नहीं चाहता। बट ये समझ लो कि यार एक तसल्ली मिलती है हाँ कि आपने एक अच्छी love story based web series देखी है। परफॉर्मेंस की बात करूं तो कमाल की परफॉर्मेंस है इसके अंदर। और सबसे ज़्यादा जो चीज़ मुझे पसंद आई इसके अंदर, एक तो जो माँ बेटे का जो आपस में जो कन्वर्सेशन है वो, और उसके बाद जो 2007 के जो शिनवू की जो परफॉर्मेंस है, जो उसके कैरेक्टर डेवलपमेंट की जो वहाँ पे जो चीज़ें दिखाई गई वो बहुत बखूबी से दिखाई गई कि एक इंसान का आ, समझदार होना, पहले वो कैसे था, फिर आ, उसके बिहेवियर में जो चेंजेस आए वो बहुत ज़्यादा बखूबी से दिखाए गए इसके अंदर। मैं ये कहूँगा कि एक डिसेंट लव स्टोरी है, आप देखकर बहुत ज़्यादा इंजॉय करने वाले हो, बिल्कुल भी बोर नहीं करेगी। इसके अंदर कॉमेडी भी है, हाँ काफ़ी जगह इसके अंदर कॉमेडी है और कुछ चीज़ें तो यार कमाल की है यार। चलो वो तो आप सीरीज देखोगे तब चीज़ें समझ जाओगे। और अब बात करते हैं कि ये आप कहाँ पर देख सकते हैं। ये आप एम एक्स प्लेयर पर देख सकते हो और ये हिंदी में अवेलेबल है, कोई ऐसा नहीं है कि हाँ भाई ये इंग्लिश में मैं कैसे देखूंगा, नहीं यार ये हिंदी में आपको मिल जाएगी, तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। और करीबन करीबन नौ घंटे तो आपको कुर्बान करने पड़ेंगे। तो अगर आपको लव स्टोरी में इंटरेस्ट है, आप एक अच्छी प्यारी और ड्रामा सीरीज देखना चाहते हैं लव स्टोरी के ऊपर, तो आप ये बेशक देख सकते हैं। मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा 7.5 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर किसी ने ये सीरीज़ देख रही है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को ये सीरीज़ कैसी लगी, और अगर नहीं देखी तो प्लीज़ जाकर देखो यार, कोई भी इसमें मैंने कोई स्पॉइलर नहीं दिया है, काफ़ी अच्छी है। और पिछली जो कोरियन सीरीज़ थी मुझे लगा कि यार इस पर कम आ, लोगों ने देखा होगा, बट उसको जैसा रिस्पॉन्स मिला उस वीडियो को, मुझे उस बहुत हमारे देश में इंडिया में बहुत ज़्यादा लोग चाहने वाले हैं korean web series या मूवीज़ को, तो प्लीज़ इसे देखना यार, बहुत फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पेड भी नहीं है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।